हेलो गाइस तो आज हम बात करने वाले हैं सीजन टेन के हेड कोचेस के बारे में। तो पिछले सीजन की तरह इस सीजन भी हमें कोचिंग लाइनअप में बहुत सारा बदलाव नजर आ रहा है। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे सीजन एट की चैंपियन टीम यानी कि दबंग दिल्ली के बारे में। दबंग दिल्ली की बात करें तो पिछले सीजन तक किशन कुमार हुड्डा साहब इस टीम की कमान संभाले हुए थे, लेकिन इस बार हमें न्यू हेड कोच साहब यानी कि रामबीर सर नजर आएंगे। रामबीर सर पिछले कुछ सीजन में हमें हरियाणा के हेड कोच के रूप में नजर आए थे, लेकिन इस बार हमें वो दबंग दिल्ली के हेड कोच के रूप में नजर आएंगे। दूसरे नंबर पर बात करें तो दूसरे नंबर पर आती है three time champion Patna Pirates. Patna Pirates ने भी इस साल अपने कोचिंग लाइनअप में बदलाव किया है। वो अपने कोचिंग लाइनअप में नरेंद्र सर को लेके आई है। पटना पायरेट्स लगातार पिछले तीन साल से कोचिंग लाइनअप में चेंज करती नजर आ रही है। तीसरे नंबर पर बात करें तो तीसरे नंबर पर आती है तमिल थलाइवास। पिछले सीजन में तमिल थलाइवास ने अशन कुमार सर के अंदर बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, तो इस बार भी हमें तमिल थलाइवास अशन कुमार सर के अंडर खेलती नजर आएंगी। तमिल थलाइवास ने अशन कुमार सर को 2025 तक अपने साथ कंटिन्यू लेके चलेंगे। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। अगली टीम है तेलुगु टाइटंस। तेलुगु टाइटंस का पिछला सीजन अच्छा नहीं गया था, इसलिए हमें उनकी कोचिंग लाइनअप में डेफिनेटली चेंज नजर आने वाला है। तो उनके न्यू हेड कोच साहब है श्रीनिवासन रेड्डी साहब। श्रीनिवासन रेड्डी साहब पिछले कुछ सीजन में जयपुर की कोचिंग कर चुके हैं। इस बार हमें तेलुगु टाइटंस के बतौर हेड कोच के रूप में नजर आने वाले हैं। नंबर पाँच की बात करें तो गुजरात जायंट्स। गुजरात जायंट्स पिछले सीजन की तरह इस सीजन राम मेहर सर के साथ जुड़ी रहेंगी। राम मेहर सिंह अभी गुजरात में है, उनकी देखरेख में गुजरात जायंट्स के ट्रायल स्टार्ट है। आगे बढ़ते हैं छठवें नंबर पर आती है यूपी योद्धास। यूपी योद्धास पिछले कुछ सीजन से एक ही सेम कोच के साथ चल रहे हैं, तो इस बार भी यूपी योद्धास के Head Coach Jasveer Singh sir रहने वाले हैं। सातवें नंबर पर बात करें तो सातवें नंबर पर आती है हरियाणा स्टीलर्स। हरियाणा स्टीलर्स बतौर अपने हेड कोच के रूप में इस साल भी मनप्रीत सर के साथ कंटिन्यू करेंगी। तो आठवें नंबर पर आती है पुनेरी पलटन। पुनेरी पलटन अपने बतौर हेड कोच के रूप में बीसी रमेश सर के साथ कंटिन्यू करेंगी। पिछला सीजन पुनेरी पलटन का बहुत ही अच्छा गया था, तो ये सीजन भी अच्छा जाए ऐसा प्रयास करेंगी। आगे बढ़ते हैं अगली टीम है पिछले सीजन की चैंपियन टीम यानी कि सीजन नाइन की champion Jaipur Pink Panthers. Jaipur की बात करें तो बतौर हेड कोच संजीव सर बालियान के साथ जुड़े रहेंगी। नंबर पर बात करें तो बेंगलुरु बुल्स। बेंगलुरु बुल्स बतौर head coach Randhir Singh Sehrawat sir के साथ कंटिन्यू करेंगी। रणधीर सिंह शेरावत सर पिछले कुछ सालों से बेंगलुरु बुल्स के साथ जुड़े हुए हैं। नंबर ग्यारह पर आती है यू मुंबा। यू मुंबा ने अभी तक अपना कोई कोच रिवील नहीं किया है। जब भी रिवील हो गए तो आप हमें Instagram पर फॉलो कर लीजिए, वहां पर आपको अपडेट दी जाएंगी। नंबर बारह पर आती है बंगाल वॉरियर्स। बंगाल वॉरियर्स ने अभी तक कोई कोच कंफर्म नहीं किया है। जैसे ही कंफर्म होंगे आपको अपडेट दी जाएंगी।